मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे हिंदी व्याकरण का पाठ छः, कारक। कल के वीडियो में हमने कारक पढ़ा था, उसमें हमने कारक की परिभाषा, उनके भेद, कारक के चिन्ह, है ना, ये सब हमने आप लोगों को पढ़ाया है। आज हम उनके प्रश्न उत्तरों को करेंगे। तो page number thirty three open करें। पहला क्वेश्चन है, दिए गए प्रश्नों के उत्तर दो। फर्स्ट नंबर, कारक किसे कहते हैं, कारक के कितने भेद होते हैं, उनके नाम लिखो। तो आइए हम इनके प्रश्नोत्तरों को देखेंगे, कारक किसे कहते हैं और उसके उदाहरण। ठीक है, संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से उसका संबंध क्रिया तथा वाक्य के दूसरे शब्दों के साथ का पता चले उसे कारक कहते हैं। उदाहरण है, राम ने रावण को बाण से मारा। तो इसमें कारण पता चल रहा है कि किसे मारा है, रावण को मारा है, लेकिन किससे मारा है, बाण से मारा है। ठीक है ना। अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर टू, कारक के कितने भेद हैं होते हैं, इनके नाम लिखिए। कारक के आठ भेद होते हैं। पहला है कर्ता कारक, कर्म कारक, करण कारक, संपादान कारक, अपादान कारक, संबंध कारक, अधिकरण कारक, संबोधन कारक। ठीक है, आइए हम क्वेश्चन नंबर खा करेंगे। रेखांकित शब्दों के कारक बताओ। ठीक है, रेखांकित शब्दों के कारक बताइए। जो रेखांकित लाइन खींची हुई है इनको देखते हुए हमें यहाँ पर कारक बताने हैं कि ये किस कारक में आते हैं। तो हमने आपको कारक के चिन्ह बताया था, है ना। तो ये कारक के चिन्ह के आधार पर हमें बताना है कि कारक ये कौन सा कारक है। ठीक है, तो पहला नंबर है उज्जवल ने पत्र लिखा। तो यहाँ पर जो ने जो है वो कारक का चिन्ह है। अब ये ने जो है वो कौन सा कारक है, कर्ता कारक है। ठीक है, तो यहाँ पर आएगा हमारा कर्ता कारक। वृक्ष से, अब यहाँ पर से है फल गिरे। अब यहाँ पर क्या हो रहा है, अलग होने वाली बात हो रही है, अलगाव वाली बात हो रही है। तो यहाँ पर भी से जो होता है वो दो कारक में आते हैं। एक तो कौन से कारक में आता है, एक करण कारक में आता है जो साधन बताता है, और दूसरा जो है वो अपादान कारक में आता है जो अलगाव वाली बात होती है, जो अलग हो रहा है। तो यहाँ वही है, वृक्ष से फल गिर रहे हैं, तो वृक्ष से नीचे क्या गिर रहा है, फल, मतलब अलग हो रहा है ना वृक्ष से। तो यहाँ पर आएगा आपका अपादान कारक, ठीक है। फिर नेक्स्ट है, जय साइकिल से विद्यालय गया। किससे जा रहा है? साइकिल से जा रहा है। तो यहाँ पर भी जो से है वो क्या आया है यहाँ पर? साधन बता रहा है। साइकिल क्या एक साधन है, तो ये कौन सा कारण हो, हो गया? ये करण कारक हो गया, ठीक है। कारण बता रहा है किससे जा रहा है, साइकिल से जा रहा है। फोर नंबर, भव्या की बहन मुस्कान सुंदर चित्र बनाती है। तो यहाँ पर ये की है और ये भव्य और बहन दोनों में क्या हो रहा है, संबंध बताया जा रहा है ना। तो ये क्या हो गया, ये संबंध कारक, संबंध कारक, ठीक है। अब ये माता जी कुर्सी पर बैठी है। अब ये पर, अब ये पर किसमें आता है, अधिकरण कारक पर होता है, ठीक है। तो ये है आपका अधिकरण कारक। आइए गा नंबर क्वेश्चन देखेंगे। खाली जगह में उपयुक्त कारक चिन्ह भरना है। यहाँ पर बच्चे पार्क में खेल रहे हैं, तो यहाँ पर क्या आएगा, में। पेड़ खालिस्तान बंदर बैठा है, तो पेड़ क्या होगा, पर। पेड़ पर बंदर बैठा है। अभिनव खालिस्तान पिताजी अध्यापक हैं, तो यहाँ पर क्या आएगा, अनुभव, अभिनव के पिताजी अध्यापक हैं। फिर यहाँ पर आएगा रवि खालिस्तान ललिता को पुस्तक दी, तो यहाँ पर आएगा रवि ने ललिता को पुस्तक दी। पूजा बाहर खालिस्तान फल लाई, पूजा बाहर से फल लाई, तो यहाँ पर क्या आया, से। अब यहाँ है घा नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित चिन्हों के सामने संबंधित कारक का नाम लिखना है। अब यहाँ पर चिन्ह है, अब इनके कारक लिखने हैं, ठीक है। ने, ये कौन सा कारक है, कर्ता कारक है। को कर्म कारक है। से साधन के अर्थ में क्या है, ये अपादान कारक है, नहीं ये साधन है, तो ये क्या आएगा, करण कारक आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या आएगा, करण के लिए, ये कौन सा साधन है, कौन सा कारक है ये, के लिए संप्रदान कारक, संप्रदान कारक। अरे ये कौन सा है, संबोधन, संबोधन कर रहे हैं, देते हैं हरे, हे राम, अरे, तो वो क्या हो गया, संबोधन दे रहे हैं, तो वो संबोधन कारक में आता है। में और पर ये आ जाता है आपका अधिकरण में।
कर्ता कारक, कर्म कारक, करण कारक, संप्रदान कारक, संबोधन कारक, अधिकरण कारक, है ना? इसी तरह से कारक चिन्हों पर गोला लगाइए। तो यहाँ पर है, राहुल ने किताब पढ़ी तो जो ने है वो कारक चिन्ह है। सीमा साइकिल से विद्यालय जाती है तो यहाँ पर से कारक चिन्ह है। मेज खालिस्तान, मेज पर पानी रखा है तो ये पर जो है वो कारक चिन्ह है। पिताजी कमरे में बैठे हैं तो मैं जो है वो कारक चिन्ह है। बिजली पानी से बनती है तो ये से भी जो है वो कारक चिन्ह है। ठीक है तो ये था आपका आज का लेसन यहाँ कंप्लीट होता है। तो होमवर्क यही है कि आप इन लेसन 6 ग्रामर का आप कंप्लीट अपनी कॉपी में करेंगे। Okay, bye bye student.